Rahul Gandhi को सजा हुई, लेकिन विपक्ष भी धीरे धीरे उनके साथ आ रहा है। केजरीवाल जैसे नेता यदि उनको लेकर कोई भी टिप्पणी करते हैं तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। केजरीवाल और कांग्रेस की दूरियां हैं। जब मनीष सिसोदिया पर कार्रवाई हुई तो कांग्रेस ने कुछ भी कहने से दूरी बनाई थी, लेकिन केजरीवाल ने Rahul Gandhi के मुद्दे पर अपनी बात कही। क्या कहा ये आपको बताऊंगा। मामला क्या है, मोदी सरनेम को लेकर दिया गया एक विवादित बयान। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi को सूरत की अदालत ने इसमें दोषी करार दिया। उन्हें 2 साल की कैद की सजा सुनाई गई है। उन्हें तुरंत जमानत भी मिल गई है इस मामले में और 30 दिन स्थगित किए गई है उनकी सजा, जिससे उनकी संसदीय भी बची हुई है। राहुल के बचाव में कांग्रेस के साथ साथ आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal भी आ गए हैं। साथ ही साथ में प्रियंका चतुर्वेदी समेत कई नेताओं ने भी मैदान में बैटिंग की है इस मामले पर। प्रियंका चतुर्वेदी यानी शिवसेना उद्धव गुट, हालांकि वो साथ में ही दिखाई देते हैं और इस वक्त सरकार महाविकास अघाड़ी का हिस्सा भी हैं, लेकिन विपक्ष को लामबंद करने के लिए क्या ये मुद्दा एक बड़ा मुद्दा बनने वाला है? Arvind Kejriwal ने भी कांग्रेस सांसद का बचाव करते हुए मोदी सरकार पर निशाना साधा है। केजरीवाल ने इस पूरे मामले पर ट्वीट किया है और ये बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि Arvind Kejriwal कभी भी कांग्रेस के समर्थन में किसी मुद्दे पर नहीं आए हैं। इस मुद्दे पर Rahul Gandhi के साथ केजरीवाल का आना बहुत महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि अभी तक इन दोनों पार्टियों ने एक दूसरे से दूरी बनाकर रखी है। मुद्दे एक जैसे हैं, दोनों ही पार्टियां केंद्रीय जांच एजेंसियों के बेजा इस्तेमाल का मुद्दा उठाती हैं, लेकिन जब एक दूसरे पर कार्रवाई होती है तो चुप्पी साध लेती हैं। उदाहरण के लिए मनीष सिसोदिया पर जब कार्रवाई हुई तो कांग्रेस की तरफ से कुछ नहीं कहा गया। हालांकि कांग्रेस की तरफ से इस पर चुप्पी तोड़ते हुए सफाई दी गई थी कि बहुत सारे मुद्दे हैं जिन पर उन्होंने भी बात नहीं कही है। अब केजरीवाल ने जो ट्वीट किया है या जिस तरह राहुल के समर्थन में सामने आए हैं, क्या इससे आने वाले दिनों में ये दूरियां कम होंगी और इन मुद्दों पर ये एकजुट हो जाएंगे? क्या विपक्ष को एकजुट करने के लिए सरकार के खिलाफ जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं, जिन पर विपक्ष के मुद्दे समान हैं, वो मुद्दे इनको एक मंच पर चुनाव में भी लेकर आएंगे? बड़ा सवाल है। बहरहाल केजरीवाल ने अपना ट्वीट किया, उन्होंने लिखा है, गैर बीजेपी नेताओं और पार्टियों पर मुकदमे करके उन्हें खत्म करने की साजिश हो रही है। हमारे कांग्रेस से मतभेद है, मगर Rahul Gandhi जी को इस तरह मानहानि मुकदमे में फंसाना ठीक नहीं। जनता और विपक्ष का काम है सवाल पूछना। हम अदालत का सम्मान करते हैं पर इस निर्णय से असहमत हैं। केजरीवाल की प्रतिक्रिया राजनीतिक विश्लेषकों के लिए थोड़ी चौंकाने वाली है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इससे पहले भी कांग्रेस नेताओं, खासकर Rahul Gandhi और sonia gandhi के खिलाफ कानूनी प्रक्रियाओं पर वो चुप्पी साधे रहे हैं। इससे पहले नेशनल हेराल्ड का जो मामला है या केंद्रीय जांच एजेंसियों की जब जब कार्रवाई कांग्रेस के किसी नेता पर होती है तो आम आदमी पार्टी चुप्पी साधती है और आम आदमी पार्टी तो खुद उलझी हुई है। मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन जेल में है, इस पर कांग्रेस ने भी चुप्पी साध रखी थी। मुद्दा एक जैसा है, इस बड़े मुद्दे के बावजूद दोनों में मतभेद कितने ज्यादा रहे हैं अभी तक इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। आम आदमी पार्टी ने वहीं वहीं अपनी ताकत को बढ़ाया जहां कांग्रेस कमजोर हुई। कांग्रेस भी इस बात को जानती है, इसलिए वो आम आदमी पार्टी से परहेज करती है। लेकिन एक वो दौर भी था जब आम आदमी पार्टी को अपना छोटा सपोर्ट, बहुत कम समय के लिए ही सही, दिल्ली में कांग्रेस दे चुकी है। तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का कोई समीकरण होगा, कांग्रेस को फिर समझ में आया कहीं आम आदमी पार्टी के साथ जाने से नुकसान ना हो जाए, जैसी बहुत सारी बातें रहीं। लेकिन इस सब के बावजूद केजरीवाल का खुलकर Rahul Gandhi के समर्थन में आना इस मुद्दे पर यह बहुत बड़ा संकेत करता है। आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता और दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज ने भी Rahul Gandhi का बचाव किया है। उन्होंने कहा, अलग अलग मुकदमों में विपक्ष के नेताओं को फंसाया जा रहा है, दर्जनों मुकदमे दर्ज करके विपक्ष को बताया जा रहा है कि आप सरकार से सवाल करेंगे तो आपकी जुबान बंद करा देंगे, ये ठीक नहीं है। आम आदमी पार्टी के रुख में ये बदलाव क्यों है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, ये संकेत है, ये एक संकेत 2024 के चुनाव के लिहाज से भी बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। आम आदमी पार्टी की ओर से Rahul Gandhi का बचाव किए जाने के बाद सवाल उठने लगा है कि आखिर दिल्ली की सत्ताधारी पार्टी ने अपने रुख में बदलाव क्यों किया। माना जा रहा है कि शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी और उसके बाद उपजे हालात को लेकर आपको अपना रुख बदलना पड़ा है। मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद कुछ कांग्रेस के नेताओं ने इसे मोदी सरकार की बदले की कार्रवाई बताया, तो कुछ नेताओं ने सवाल भी उठाया था कि जब कांग्रेस नेताओं के खिलाफ कुछ कार्रवाई होती है तो आप क्यों चुप्पी साधे रखती है। आपको याद होगा सुप्रिया श्रीनेत ने बाकायदा इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने ये कहा था कि जब हमारे नेताओं पर कोई कार्रवाई होती है तो आम आदमी पार्टी चुप्पे साधे रखती है। ये सवाल उनसे पूछा गया था कि मनीष सिसोदिया मामले पर आप चुप क्यों हैं, क्योंकि आप तो केंद्रीय जांच एजेंसियों के बेजा इस्तेमाल का मुद्दा उठा रहे हैं और यही बात आम आदमी पार्टी कह रही है, तो आप साथ में क्यों नहीं आते हैं। कांग्रेस आई नहीं आई एक अलग बात है, लेकिन केजरीवाल खुलकर Rahul Gandhi के समर्थन में आ गए हैं। सिर्फ केजरीवाल नहीं, आम आदमी पार्टी के अन्य नेता सौरभ भारद्वाज हैं। राघव चड्ढा ने क्या कहा वो भी आपको बता देता हूं। राघव चड्ढा ने लिखा है, Rahul Gandhi के खिलाफ अदालत के फैसले से सम्मानपूर्वक असहमत। विपक्ष लोकतंत्र का मूल है, असहमति को दबाया नहीं जाना चाहिए। भारत में आलोचना की मजबूत परंपरा रही है, इसे एक विचारधारा, एक पार्टी, एक नेता के दृष्टिकोण से कम करने का प्रयास असंवैधानिक और अलोकतांत्रिक है। तो कुल मिलाकर आम आदमी पार्टी के कई नेता एक साथ उतरे हैं, ये पार्टी की पॉलिसी साफ देखने को मिल रही है। राघव चड्ढा, सौरभ भारद्वाज और सबसे महत्वपूर्ण Arvind Kejriwal ने भी Rahul Gandhi का बाकायदा नाम लेते हुए उनका समर्थन किया है या उनका साथ दिया है। इस मामले में वो Rahul Gandhi के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं और ये बहुत बड़ी घटना है। वहीं शिवसेना उद्धव गुट की प्रियंका चतुर्वेदी हैं और प्रियंका चतुर्वेदी तो हालांकि साथी हैं कांग्रेस के एक तरीके से देखा जाए तो, और पुरानी साथी भी रही हैं। प्रियंका पहले कांग्रेस में रह चुकी हैं, फिर दूरियां हुई थी, उसके बाद में फिर वो शिवसेना में चली गई थी, फिर शिवसेना के उद्धव गुट के साथ बनी रही। महाविकास अघाड़ी में अभी भी कांग्रेस दिखाई पड़ती है। प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा, न्यायपालिका के पूरे सम्मान के साथ श्री Rahul Gandhi का दृढ़ विश्वास अत्यधिक है और इसके दूरगामी परिणाम होंगे। विपक्षी नेताओं को लगातार निशाना बनाना निंदनीय है और ये उन आवाजों को खामोश नहीं करेगा जो लोगों के लिए बोलती हैं और सरकार के जी हजूर होने से इनकार करती हैं। Rahul Gandhi के लिए थोड़ी मुश्किलें बढ़ी हैं, लेकिन आप देख रहे हैं राजनीतिक तौर पर यह मुद्दा कितना गर्मा गया है। बहुत बड़ी तादाद में सुरक्षाकर्मी मौजूद थे, बहुत बड़ी तादाद में कांग्रेस के कार्यकर्ता मौजूद थे। फैसला कुछ भी होता है, यहाँ पर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को उसके लिए तैयार रखा गया था, आतिशबाजी की तैयारी तक कर ली गई थी, लेकिन इस सब के बीच में विरोध भी जबरदस्त तरीके से देखने को मिला। जैसे ही मल्लिकार्जुन खड़गे के पीछे भीड़ चल रही थी, उनसे पूछा गया, इस मामले पर प्रतिक्रिया ली गई, तो पीछे से जेपीसी जेपीसी की आवाजें उठने लगी। ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की मांग की जा रही है, मोदी अडानी संबंधों की जांच के लिए, अडानी मुद्दे पर जांच के लिए, और इस पूरे मुद्दे को लगातार Rahul Gandhi उठा रहे हैं। इसको बड़ा मुद्दा आगामी चुनाव से पहले बना रहे हैं। लिहाजा यह तय माना जा रहा है कि Rahul Gandhi या फिर कांग्रेस की तरफ से जो प्रतिक्रिया दी गई है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ मुद्दा उठाते हैं, इसीलिए Rahul Gandhi के खिलाफ ये कार्रवाई की गई है। हालांकि ये माननीय कोर्ट की तरफ से दिया गया फैसला है और ये मुद्दा बिल्कुल अलग है, लेकिन इसका राजनीतिकीकरण होगा। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम यही है कि आम आदमी पार्टी भी अब कांग्रेस के समर्थन में दिखाई दे रही है। सजा के साथ ही जमानत भी मिल गई है Rahul Gandhi को। 2019 में मोदी सरनेम को लेकर उन्होंने टिप्पणी की थी, इसमें सूरत की अदालत ने उन्हें सजा सुनाई है, दोषी पाया, 2 साल की सजा दी। मामले में तुरंत जमानत मिल गई और 30 दिन के लिए सजा को स्थगित किया गया, इसलिए उनकी संसदीय अभी बची हुई है। पूरा मामला एक बार आपको संक्षेप में बता देता हूं जिसमें सजा हुई है। 2019 में लोकसभा चुनाव के लिए कर्नाटक के कोलार में एक रैली में Rahul Gandhi ने कहा था कैसे सभी चोरों का उपनाम या सरनेम मोदी है, और इसका बाकायदा ट्रांसलेशन भी स्थानीय भाषा में चल रहा था। इसी को लेकर भाजपा विधायक और गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने Rahul Gandhi के खिलाफ मानहानि का मामला दर्ज कराया। उनका आरोप था कि राहुल ने अपनी इस टिप्पणी से समूचे मोदी समुदाय का मान घटाया है। वायनाड से लोकसभा सदस्य राहुल ने 2019 के आम चुनाव से पहले कर्नाटक के कोलार में आयोजित जनसभा में इस मामले से जुड़ी टिप्पणी की थी। तो इस पर कांग्रेस की कड़ी प्रतिक्रिया आई, राहुल की प्रतिक्रिया आई, लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आज चर्चा का केंद्र बनी हुई है वो है Arvind Kejriwal की टिप्पणी। आम आदमी पार्टी के अन्य नेताओं जैसे सौरभ भारद्वाज, राघव चड्ढा ने भी Rahul Gandhi का समर्थन किया है और यह बता रहा है कि आम आदमी पार्टी इस मुद्दे पर कांग्रेस के साथ, Rahul Gandhi के साथ खड़ी दिखाई दे रही है। और इससे पहले मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट HH Verma की अदालत ने पिछले शुक्रवार को दोनों पक्षों की अंतिम दलीलें सुनने के बाद फैसला सुनाने के लिए आज की तारीख तय की थी। और राहुल इस मामले की सुनवाई के दौरान 3 बार अदालत में पहले भी पेश हुए हैं। 2021 में, अक्टूबर 2021 में बयान दर्ज कराने के लिए अदालत पहुंचे थे राहुल और खुद को निर्दोष यहां पर बताया था, लेकिन कोर्ट ने उनको निर्दोष नहीं पाया, 2 साल की सजा दी है। इस पूरे मामले पर आने वाले दिनों में सियासत और गरमाएगी। बड़ा घटनाक्रम यह है कि Arvind Kejriwal खुलकर Rahul Gandhi के समर्थन में आए।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक।